दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, सेट का इस्तेमाल ज़्यादातर लोग अपने गोडाउन, घर की छत या बालकनी आदि पर करते हैं, लेकिन समय के साथ साथ जैसे जैसे सेट पुराना पड़ जाता है तो उसमें सेट से वाटर लीकेज की समस्या बढ़ जाती है, सेट पर जंक लग जाता है जगह जगह सेट घिसने के कारण डैमेज हो जाता है, सेट पर लगे हुए नेट बोल्ट भी ढीले पड़ने लग जाते हैं और सेट कमज़ोर हो जाता है। तो अगर आप भी ऐसी समस्या से बचना चाहते हैं तो उसके लिए आप तरह तरह के प्रयास करते हैं, लेकिन कुछ समय के बाद आपकी समस्या फिर से उजागर हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आप भी ऐसी समस्याओं से परेशान हैं तो उसमें इलास्टोमेरिक Waterproofing ट्रीटमेंट का काम करवा लें। इलास्टोमेरिक Waterproofing ट्रीटमेंट में हम लिक्विड फॉर्म में रबड़ का उपयोग करते हैं। टोटल दो प्रकार के रबड़ केमिकल पर चार से पाँच स्तर लगवाने की आवश्यकता है। साथ ही साथ ग्लास फाइबर में सीट जाली भी लगवाई जाती है। इससे आपके सेट की लीकेज की समस्या ठीक हो जाती है, सेट नया हो जाता है। ज़्यादा जानकारी के लिए मेरे चैनल पर विजिट भी कर सकते हैं, मुझे कॉल और व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। कंपनी की सर्विस दोस्तों पूरे दिल्ली और पूरे इंडिया में अवेलेबल है। जो लोग चैनल पर नए आए हैं, वीडियो अगर अच्छी लगी हो वीडियो को शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें।